Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज की वीडियो में मैं आपको विवाह पंचमी की पूजा विधि सिखाने वाली हूँ। विवाह पंचमी की पूजा करना बेहद शुभ होता है। यह पूजा करने से आपके परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो ये देखिए, सबसे पहले पाटे पर लाल कपड़ा बिछाकर हम गणपति जी की स्थापना करेंगे, गणपति जी को बैठाएंगे। अब हम उन पे जल चढ़ाएंगे, टीका करेंगे चंदन और रोली से, चंदन रोली लगाएंगे, चावल लगाएंगे, मोली चढ़ाएंगे, मोली पहनाएंगे और दुर्वा और फूल अर्पित करेंगे। गुड़हल का फूल हो तो बेहद ही अच्छा है। फिर अब हम राम जी और सीता जी की फोटो लेंगे। अब अगर आपके पास सिर्फ राम जी और सीता जी की है तो बहुत ही अच्छा है, बट अगर ना हो तो आप ऐसी पूरे राम दरबार की फ़ोटो भी ले सकते हैं। तो हम सबसे पहले भगवान को चंदन का टीका लगाएंगे, माता सीता को चंदन का टीका नहीं लगाएंगे। अब सभी को रोली लगाएंगे और माता सीता को भी रोली लगाएंगे। रोली अर्पित करने के बाद अब हम चावल चढ़ाएंगे। यह पूजा करने से आपके परिवार में जो भी वैवाहिक समस्याएं होंगी वो सब दूर हो जाती हैं। फिर मोली चढ़ाएंगे, फूल माला हो तो फूल माला भी ज़रूर चढ़ाएं और फूल चढ़ाएं। इस दिन माता सीता और ram ji ka vivah हुआ था, इसलिए इस दिन उनकी पूजा करना बेहद शुभ होता है। अब हम दीपक जलाएंगे, दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो सबसे पहले भगवान को धूप दिखाएंगे और फिर दीप दिखाएंगे। अब चावलों पर, थोड़े से चावलों पर हल्दी रोली डालकर हम उस पर हमारा दीपक रखेंगे। अब भगवान राम को तो हमें पीला कपड़ा अर्पित करना होता है और माता सीता को लाल कपड़ा, बट आप लाल चुन्नी भी अर्पित कर सकते हैं। तो मैंने लाल चुन्नी चढ़ाई है और राम जी को पीला कपड़ा। अब हम श्रृंगार का सामान भी चढ़ाएंगे माता सीता को, क्योंकि उनकी शादी की वर्षगांठ है, सालगिरह है। प्रसाद अर्पित करेंगे, भगवान को इत्र भी लगाएंगे। जो भी प्रसाद आपने लाया हो वो प्रसाद आप भगवान को चढ़ा सकते हैं, या फिर कुछ ना हो तो मेवे ही चढ़ा दें और मिश्री चढ़ा दें। मैंने लड्डू का प्रसाद लाया तो मैं लड्डू को प्रसाद अर्पित करूंगी। भगवान गणेश को गुड़ और नारियल का प्रसाद ज़रूर समर्पित करें। जो फल हो वो फल चढ़ाएं। ये देखिए, अब आज के दिन रामचरितमानस का पाठ करना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। आपके परिवार में सुख, शांति, खुशी हमेशा बनी रहती है। अगर आप पूरी रामचरितमानस का पाठ करें तो वो तो बहुत ही अच्छा है, बट वो एक दिन में पॉसिबल नहीं होगा। तो आप बालक कांड में जो श्री ram sita vivah का है, श्री सीताराम विवाह का जो प्रसंग है, वो आप ज़रूर से पढ़ें, वो बहुत ही शुभ होता है। अब हम आरती करेंगे, गणेश जी की आरती करेंगे, फिर राम जी की आरती करेंगे, सीता मैया की आरती करेंगे। और इसी प्रकार से आपका जो विवाह पंचमी का पूजा विधि है विवाह पंचमी की वो पूरी हो जाएगी। अब मैं तो एक से ज़्यादा दीपक जलाती हूँ तो मैंने इतने सारे दिए लगा दिए हैं, बट आप सिर्फ और सिर्फ एक दिया भी जला सकते हैं। इस प्रकार से आपकी विवाह पंचमी की पूजा कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। 2020 में विवाह पंचमी 19 दिसंबर 2020 को मनाई जाएगी, तो उस दिन आप विवाह पंचमी की पूजा ज़रूर करें। तो thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.